तो आज हम बात करते हैं गुरु मुद्रिका के बारे में। मैं आपको बताना चाहता हूँ गुरु मुद्रिका का यदि हाथ में प्रभाव हो तो उसका हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है। हाथ में ये रेखा तर्जनी और गुरु पर्वत के मध्य में भाग में गोलाई लिए हुए दिखाई देती है। जिस भी हाथ में ये दिखाई देती है, यह व्यक्ति को बुरे काम के प्रति रोकती है और बुद्धिमानी की सूचना देती है। व्यक्ति बुरे काम की ओर अग्रसर नहीं होता है। जातक में अधिकार जताने की भावना होती है, उच्च पद प्राप्ति की इच्छा रखता है, अपने नियंत्रण में चीज़ों को रखने की कोशिश करता है। हाथ में इस मुद्रा के अलावा अगर जातक के गुरु पर्वत भी उभरे हुए हों तो ये जातक को कुछ जिद्दी भी बना सकता है। जिस भी हाथ में ये रेखा होती है, वह व्यक्ति गुप्त विद्याओं में रुचि रखने के साथ खोजबीन वाले काम में इच्छा रखने वाला होता है। यदि हाथ में मस्तिष्क रेखा अच्छी हालात में हो, तब इस गुरु मुद्रिका की शुभता अधिक बढ़ जाती है। यदि इस मुद्रिका के साथ चंद्र रेखा अर्थात अंतर्दृष्टि रेखा भी हो, तब व्यक्ति सिद्ध पुरुष के समान शक्ति वाला होता है। अधिकांश हाथों में यह रेखा पूर्ण रूप से गोल न होकर धनुषाकार रूप में होती है। अधिकांश यह दो छोटी छोटी रेखाओं से एक अधूरा धनुष बनाती है। हथेली में अधूरी बनी गुरु मुद्रिका का प्रभाव अपेक्षाकृत कम होता है।